हेलो स्टूदेंट्स, इन दिस वीडियो विल बी सॉल्विंग क्वेशिन नमबर 11 और NCRT एक्सराइस फोर्स और लॉप मोशन, तो पहले आपने क्वेशिन पढ़ लेते हैं, क्वेशिन बोल रहा है, तू अब्जेक्स, इच ओफ मास 1.5 पेजी, आर मुमिं इन प्रफ में स्ट्रेक्स और दू बोलं का मास जो है, वो वो 1.5 पाइफ सेजी आर एक बोला प्रॉब इन पिजी ए और एक है आयर गोनो का मस्च जो है, वो 1.5 केजी हैं, velocity हो जाएगी minus 2.5 meter per second. क्यों लिया? तो ही, यह direction मैंने positive माना, तो यह इस तरफ आ रहा है, opposite, तो यह क्या हो जाएगा? Negative. Velocity vector quantity है, अगर यह direction positive है, तो यह direction negative. फिर क्या रहा है, they collide and after collision they stick together. collision के बाद चिपक गए. मैंने पिछले videos में बताया है, जब भी object चिपक जाएंगे, तो वो single body बन जाएंगे, single body बन जाएंगे, तो उनका mass क्या हो जाएगा? add हो जाएगा, तो total mass हो जाएगा, 1.5 plus 1.5 total mass हो जाएगा 3 kg and they will move with a single velocity, यह की velocity से move करेंगे हैं ना, मैं आपका हाथ पकड़ लूँ और आपको लेकर भागने लगूँ, तो जितनी रफ्तार मेरी होगी, उतनी रफ्तार आपकी होगी, तो यहाँ भी वही हो रहा है, ठीक, अब आप लगा दो law of conservation of momentum, ठीक, जहाँ भी collision वाले question दिये हैं, तो वहाँ पर आपको law of conservation of momentum लगा देना, is equal to final mass M multiplied by final velocity P, M1 कितना दिया है, 1.5 into 2.5 plus 1.5 M2 दिया है, into यह है, minus 2.5 total mass है, 3 into V 1.5 into 2.5 plus into minus minus 1.5 into 2.5 is equal to 3 into V अब देखो, यह value और यह value सेम है, और दोनों की भी इस minus sign है, तो कितना आ गया, 0 is equal to 3 V 0 by 3 is equal to V यह V क्या हो गया, 0 कहने का मतलब, दोनों object टकराने के बाद, rest में आ जाएंगे, इसको इतना solve करने की जरुवत भी नहीं थी, आप यह धिहान रखो, if two objects are moving with same velocity and they are of same mass and after और टकराते हैं opposite direction में आके, तो after collision, they will stick together and they will come to rest, ठी? I hope it is clear to you, thank you for watching.